हेलो फ्रेंट्स एक बार फिर से मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल आरबे स्पोर्टिंग पर दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि आएसल सेबन यानि की 2021 का सीजन समाप्त हो चुकी है और यहां भी पता होगा कि इस बार मुंबई सीटी एपसी चंपियन बनी है लेकिन आप में से कईयों को यहां नहीं पता होगा कि विनर और रनर टीम को पुरुसकार रासी के रूप में कितना रासी मिला है गोल्डन बूट किस खिलाड़ी को मिला गोल्डन गलप्स किसे मिला और इमर्जिंग प्लेयर्स आवार्ड किसे मिला यहां सब आपको नहीं पता होगा इस तरह के और भी इंडिविजल प्राइज किन-किन खिलाड़ीयों को मिला और कितने पैसों की बारिस हुई इस टुनामेंट में इस तरह के तमाम जानकारियां आपको मैं आज बताऊंगा तो इहां है दोस्तों सीजन सेबन की विनर टीम मुंबाई सिटी एपसी और इस टीम को पुरुषकार रासी के रूप में कुल आठ करोर रुपिये दिये गए और यहां है सीजन सेवन की रनर टीम यानि की उप विजेता टीम और इस टीम को मिले हैं पुरुसकार राशी के रूप में कुल चार कड़ो रूपी है तो चलते हैं अब इंडिविजल पराज की और इस सीजन विनिंग पास उप देन लीग का पुरुसकार दिया गया एपसी गोगा के खिलाडी अलबर्टो नोयग्रा को और उन्हें पुरुसकार राशी के रूप में कुल टू पॉइंट फाइब लक्स दिया गया गोल्डन गलप्स का अवार्ड एटी के मोहन बगान के गोलकिपर अरिंदम भटा चार्ज को दिया गया और उन्हें कुल टू पॉइंट फाइब लक्स दिया गया और गोल्डन बूट अवार्ड जो की टूनामेंट में हाइस्ट गोल स्कुरर को दिया जता है यहां पुरुसकार दिया गया एपसी गोगा के खिलाड़ी इगोर एंगिलो को और यहां टू पॉइंट फाइब लक्स दिया गया उन्हें तो अब बात करते हैं हीरो अफ दलीग हीरो अफ दसीजन सेबन की और यहां पुरुसकार यहां अवर्ड दिया गया एटी के मोहनबगान के कप्तान रोय क्रिश्णा को और उन्हें यहां रासी दिया गया कुल फाइब लक्स तो दोस्तों यहां महत्तपुर्ण जनकारी वा तोस्तों यहां महत्तपुर्स